हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel yourstudyguide पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी बायोलॉजी से दोस्तों टॉप हंड्रेड क्वेश्चन करने जा रहे हैं। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों जो बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, उन्हीं क्वेश्चनों को यहाँ पर पुटअप किया गया है। अगर आप सभी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें बायो पूछा जाता है तो आप सभी के लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सभी यह वीडियो देखकर चले जाइए, बस आपके एग्जाम में क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाने वाला है। यहाँ पर दोस्तों टॉप हंड्रेड क्वेश्चन लिए गए हैं जो बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप यहाँ देख सकते हैं, जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? रॉबर्ट कोच ने, लुइस पाश्चर ने, ल्यूबेनहॉक ने, रॉबर्ट हुक ने। तो ल्यूबेनहॉक ने दोस्तों जो है जीवाणु की खोज सर्वप्रथम की थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछा गया। अगर आप पी वाई क्यू लगाते होंगे तो वहाँ पर आप सभी को मिला ही होगा ये। चेचक के लिए टीके का विकास किसने किया था? चेचक के लिए टीके का आविष्कार किसने किया था या विकास किसने किया था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है, एडवर्ड जेनर। दोस्तों यहाँ पर आंसर लिखा है, आप सभी आंसर दे, जो हमारे टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर जुट जाइए, वहाँ पर आप सभी को पीडीएफ मिलता है। आंसर इसलिए लिखा रहता है कि एक बार आप वीडियो देख लें, दूसरी बार दोस्तों आप पीडीएफ पढ़ लें, ताकि आप सभी का एक भी क्वेश्चन दोस्तों छूटे ना एग्जाम में, आप सभी का क्वेश्चन क्रिस्टल क्लियर बिल्कुल हो जाए। चलिए आगे देखते हैं। सर्वप्रथम जीवाणु की खोज किसने की थी? सर्वप्रथम जीवाणु की खोज किसने की थी? सॉरी दोस्तों, सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? तो किसने की थी? इवानोवास्की ने सर्वप्रथम दोस्तों विषाणु की खोज की थी। अगर बात कर लें जीवाणु की, जीवाणु की खोज किसने की थी, तो आप सभी ने देखा ल्यूबेनहॉक ने जीवाणु की खोज की थी। और यहाँ पर देख सकते हैं सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? इवानोवास्की। ये दोस्तों डाउट वाला क्वेश्चन है, लेकिन दोनों आप ध्यान रखिएगा। विषाणु का पूछे तो इवानोवास्की, अगर आप जीवाणु के पूछे तो ल्यूबेनहॉक रहेगा, ये आप याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। मानव हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? मानव हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी सी होगा, चार। दो दोस्तों, दो अनिल और दो निलय होते हैं, ये आप याद रखिएगा। कितने कोष्ठक होते हैं? चार होते हैं। आगे देखते हैं, फूल गोभी के पौधों का कौन सा भाग खाया जाता है? फूल गोभी के पौधे का कौन सा भाग खाया जाता है? पुष्पक्रम, पत्तियां, जड़ या ए और बी दोनों? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए होगा। क्या दोस्तों? ए होगा, पुष्पक्रम खाया जाता है। कौन सा? पुष्पक्रम। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार दोस्तों पूछा गया है कि फल दे दिया जाएगा, पूछा जाएगा कौन सा भाग खाया जाता है, इस प्रकार का क्वेश्चन आता है दोस्तों। नीचे इसी प्रकार के क्वेश्चन लिए गए हैं। आम का वान वनस्पतिक नाम क्या है? आम का वनस्पतिक नाम या वैज्ञानिक नाम क्या है, ये आपसे से पूछा जा रहा है।
तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी होगा। मेंजीफेरा इंडिका जो है आम का वनस्पति वैज्ञानिक नाम है। क्या दोस्तों? वैज्ञानिक नाम है। आगे देखते हैं, नारियल का खाने योग्य भाग कौन सा है? नारियल का खाने योग्य भा, भाग कौन सा है ये पूछा जा रहा है। तो भ्रूण पोष जो है दोस्तों वो नारियल का खाने वाला भाग है। इस प्रकार क्वेश्चन आता है, आपसे इसे अनदेखा मत किएगा, इसे ध्यानपूर्वक देखिएगा और एक बार दोबारा पीडीएफ पढ़ लिए या दोबारा आप वीडियो जरूर देखिएगा ताकि आप सभी का क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो जाए। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? हृदय में, यकृत में, किडनी में या फेफड़ा में? तो राइट आंसर दोस्तों किडनी में। कहाँ पर? किडनी में। हृदय दोस्तों क्या करता है? हृदय केवल रक्त को धक्का देता है, सभी नसों में भेजता है, पंपिंग करता है हृदय। और शुद्धिकरण कौन करता है? तो दोस्तों किडनी करता है। आगे देखते हैं, पौधे के किस भाग से कॉफ़ी प्राप्त होता है? पौधों के किस भाग से कॉफ़ी प्राप्त होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जड़ों से। कहाँ से दोस्तों? जड़ों से प्राप्त होता है। आगे देखते हैं, दूध के दही के रूप में जमने का कारण क्या है? दूध के दही में जमने का कारण क्या है? तो लैक्टोबैसिलस जो है दोस्तों ये इसका मुख्य कारण है। क्या? लैक्टोबैसिलस के कारण दूध जो है दही में परिवर्तित हो जाता है। क्या आप सभी दही से पुनः दोस्तों दूध बना सकते हैं? आप सभी को यह बताना है कि दूध से जो दही बनती है ये किस प्रकार की क्रिया है, रासायनिक क्रिया है या भौतिक क्रिया अभिक्रिया है? ये आप सभी को बताना है कि कौन सी अभिक्रिया है, रासायनिक की भौतिक। आप सभी को इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। पौधों की किस भाग से कॉफी प्राप्त होता है? तो राइट आंसर क्या होगा? जड़ों से प्राप्त होता है। आगे देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कब होता है? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कब होती है? रात में, दिन में, दिन और रात दोनों में, दिन एवं रात दोनों में, किस में होता है ये आपसे से पूछा जा रहा है। तो केवल दिन में होता है। कब? प्रकाश प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जो दोस्तों जो है वो केवल दिन में होती है। रात में दोस्तों क्योंकि सूर्य का प्रकाश नहीं मिलता है इसलिए रात में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती, केवल दिन में ही होती है। प्रकाश संश्लेषण के द्वारा दोस्तों पौधे कौन सी गैस छोड़ते हैं ये आप सभी को बता, आप सभी से पूछा जाए तो क्या बताएंगे? तो ऑक्सीजन छोड़ते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं। चला दे, चलिए देखते हैं आगे। हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है। हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है किसके कारण उत्पन्न होता है? तो जीवाणु के कारण। किसने, किसके कारण? जीवाणु को। और हाइड्रोफोबिया में क्या होता है? हाइड्रोफोबिया में दोस्तों जो मनुष्य है उसे जल से डर लगता है, वो पानी के पास नहीं जाता, उसे देखकर वो डरता है। आप सबने भूल भुलैया पिक्चर देखी होगी, उसमें दोस्तों जो राजपाल यादव हैं उन्हें हाइड्रोफोबिया रोग ही हुआ था, वो जल से डरते थे। आगे देखते हैं, चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है? चाय में जो लाल रस्ट रोग होता है वो किसके कारण होता है? विषाणु के कारण, जीवाणु के कारण, हरे शैवाल के कारण या कवक के कारण? तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन हमारा सी हुआ, हरे शैवाल के कारण चाय में जो है लाल रस्ट जो रोग है ये उत्पन्न होता है। आगे देखते हैं, प्रकाश प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? अभी आप सभी को हमने बताया क्या छोड़ी जाती है दोस्तों, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन छोड़ी जाती है तथा कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण होती है। आगे देखते हैं, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा दोस्तों सी होगा, यकृत। अगर आपसे इसे यह पूछा जाए कि शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कहाँ पर पाई जाती है तो जांघ में पाई जाती है, और सबसे छोटी कान में पाई जाती है, स्टेपिस नाम है उसका। आगे देखते हैं, मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी झिल्ली को क्या कहते हैं? मनुष्य के मस्तिष्क की सबसे बाहरी जो झिल्ली है उसे क्या कहते हैं? पिया मीटर कहते हैं, मीटर कहते हैं, ड्यूरा मीटर कहते हैं या दोस्तों एरेंक एरेंकवाइड कहते हैं। तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है ऑप्शन हमारा सी होगा, ड्यूरा मीटर कहते हैं। आगे देखते हैं, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो इससे राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। वैसे तो सभी खट्टे पदार्थ सभी खट्टे पदार्थ में दोस्तों विटामिन सी पाई जाती है, लेकिन सबसे अच्छा स्रोत पूछा जाए तो नींबू होगा। आगे देखते हैं, तंबाकू की पत्तियों में होता है, तंबाकू की पत्तियों में क्या होता है? निकोटीन होता है, कोल्बिसिन होता है, एपिरीन होता है, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर दोस्तों जो है निकोटीन। इसी के कारण दोस्तों नशा होता है तंबाकू खाने के बाद, निकोटीन पाया जाता है। क्या? निकोटीन पाया जाता है। आगे देखते हैं, टिक्का रोग किस में होता है? टिक्का रोग किस में होता है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों मूंगफली, मूंगफली के कारण ही टिक्का रोग होता है। आगे देखते हैं अब, चाय के पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है? चाय के पौधे का वैज्ञानिक नाम क्या है, ये आप सभी से पूछा जा रहा है। तो थिया साइन साइनेंसिस जो है वो चाय का वैज्ञानिक नाम है। आगे देखते हैं, चावल का दाना क्या है? चावल का दाना क्या है? एक बीज है, एक बीजी फल है, फल है या सभी है? तो राइट आंसर एक बीज है। चावल का दाना जो आप सभी खाते हैं वो क्या है? एक बीज है, ना कि एक बीजीय फल है। आगे देखते हैं, आलू में मोजेक रोग का कारक तत्व क्या है? आलू में मोजेक रोग का कारक तत्व क्या है? फफूंदी, लाइकेन, जीवाणु, विषाणु क्या? तो राइट आंसर विषाणु के कारण ही दोस्तों आलू में जो है मोजेक रोग होता है।
चलिए आगे देखते हैं, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? दोस्तों यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं सभी पी वाई क्यू हैं और ऐसे क्वेश्चन है दोस्तों जो आपसे एक एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। यही क्वेश्चन एसएससी में दोस्तों बार बार घूमता रहता है, चाहे आप एसएससी एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं, सीजीएल की तैयारी, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर बायो से क्वेश्चन आता है तो यही सब क्वेश्चन बार बार रिपीट होते रहते हैं। चलिए देखते हैं, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? फली खाया जाता है, बीजाणु खाया जाता है, गुद्देदार पुष्पासन, ये सभी। तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? ऑप्शन हमारा सी होगा, गुद्देदार पुष्पासन जो है वो खाया जाता है। आगे देखते हैं, टिक्का रोग किस किस में होता है? रिपीट क्वेश्चन है दोस्तों, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो मूंगफली में पाया होता है। आगे देखते हैं, मटर पौधा क्या है? मटर पौधा क्या है? पुष्प है, शाक है, झाड़ी है, इनमें से कोई नहीं। तो मटर पौधा क्या है दोस्तों? शाक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप सभी लगा देंगे क्या? पुष्प लगा देंगे, लेकिन पुष्प नहीं है ये सभी, ये क्या है? शाक है। चलिए आगे देखते हैं, दूध के दही के रूप में जमने का कारण क्या है? लैक्टोबैसिलस। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? ऑप्शन हमारा ये होगा, लैक्टोबैसिलस के कारण दूध जो है दही में जमता है। आगे देखते हैं, पेसमेकर का संबंध किससे है? पेसमेकर का संबंध किससे है? पेसमेकर के द्वारा क्या नापा जाता है? तो हृदय की धड़कन दोस्तों जो है पेस मा पेसमेकर के द्वारा ही दोस्तों मापा जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी होगा, हृदय। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? निम्नलिखित में से किसके कारण दूध खट्टा होता है? तो बैक्टीरिया के कारण दोस्तों दूध जो होता है वो खट्टा होता है। आगे देखते हैं, मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? तो राइट आंसर 206। दोस्तों शिशु की बात नहीं हो रही है, ये दोस्तों 15 साल के ऊपर के बच्चों की बात हो रही है। जी कितनी हड्डियां पाई जाती हैं? तो 206। अगर शिशु की बात करें तो 216 हड्डियां उनमें पाई जाती हैं। बैगन किस किस कुल का पौधा है? बैगन जो है किस कुल का पौधा है? तो सोलेंसी दोस्तों जो है कुल है, इसका पौधा है। किसका है? सोलेंसी कुल का ये दोस्तों पौधा है। आगे देखते हैं, आलू में मोजेक रोग का कारक तत्व क्या है? आलू में मोजेक रोग किस कारण होता है? तो विषाणु के कारण होता है। किसके कारण? विषाणु के कारण होता है। चेचक के लिए टीके का विकास किया था। चेचक के लिए टीके का विकास किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने। किसने दोस्तों? ऑप्शन हमारा बी होगा, एडवर्ड जेनर ने किया था। आगे देखते हैं, सबसे अधिक क्रोमोसोम किसमें पाया जाता है? थ्रीडोफाइटस में या बायोफाइटिस में, मनुष्य में, हाथियों में? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए होगा। क्या दोस्तों? ऑप्शन हमारा ए होगा, टेरिडोफाइटस में सबसे ज़्यादा दोस्तों क्रोमोसोम पाया जाता है। आगे देखते हैं, खसरा निम्नलिखित में से संक्रमण के कारण होता है। खसरा किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण, विषाणु के कारण, शैवाल के कारण, किसके कारण होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा दोस्तों सी होगा, विषाणु के कारण खसरा रोग होता है। आगे देखते हैं, गाजर है एक क्या है? गाजर क्या है? जड़ है, पुष्प है, तना है, क्या है दोस्तों? तो राइट आंसर जड़ है। क्या? जड़ है। आपसे जो गाजर खाते हैं, आपसे सोच रहे फल खाते हैं ना, वो जड़ है। आपसे क्या खाते हैं? जड़ खाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। खसरा निम्नलिखित में से संक्रमण के कारण होता है, किसके कारण होता है? रिपीट क्वेश्चन हुआ दोस्तों, विषाणु के कारण होता है। चलिए आगे देखते हैं। अब निम्नलिखित में बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग कौन सा है? किसका जो कौन सा रोग है जो बैक्टीरिया के कारण फैलता है? तो चेचक है। कौन सा दोस्तों? चेचक। चेचक में आप सभी जानते होंगे कि शरीर पर छोटे छोटे ऐसे दाने के धब्बे पड़ जाते हैं, वही दोस्तों चेचक है। मनुष्य के शरीर में पसलियों पसलियों के कितने जोड़े पाए जाते हैं? मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े पाए जाते हैं? तो राइट आंसर बारह जोड़े। कितने? बारह जोड़े पाए जाते हैं। आगे देखते हैं, भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? जो भोजन हमारे शरीर में भोजन का पाचन होता है वो किस प्रकार की अपक्रिया है? संयोजन अपक्रिया, अपचयन अपक्रिया, विस्थापन अपक्रिया, उपाचयन अपक्रिया। तो राइट आंसर उपचयन अपक्रिया है। कौन सा? उपचयन अपक्रिया है। वाष्पोत्सर्जन मापी यंत्र कौन सा है? जो वाष्पोत्सर्जन मापी यंत्र है वह कौन सा है? क्लाइनोमीटर, पेटोमीटर, हाइग्रोमीटर, इनमें से कोई नहीं। ये आप सभी को बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी बी होगा, पेटोमीटर। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से सबसे छोटा जीव कौन सा है? सबसे छोटा जीव कौन सा है? तो माइकोप्लाज्मा जो है दोस्तों वो सबसे छोटा जीव है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आपसे के पूछा जा चुका है ये। आगे देखते हैं, आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? वनस्पतिक दोस्तों पूछ लिया, वैज्ञानिक नाम पूछ लिया, बात एक ही है। तो मेंजीफेरा इंडिका दोस्तों आम का वैज्ञानिक नाम है। आगे देखते हैं, दालें किसका एक अच्छा स्रोत है? दाल में सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है? तो प्रोटीन पाया जाता है। राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए होगा दोस्तों, प्रोटीन सबसे ज़्यादा पाया जाता है। आगे देखते हैं, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है तो क्या है? स्टेपिस। और सबसे बड़ी दोस्तों कहाँ पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है। और सबसे छोटी जो स्पे स्टेपिस पिस है, स्टेपिज है दोस्तों, ये कहाँ पर पाई जाती है? तो कान में पाई जाती है। ये आप याद रखिए, दोनों कान में पाई जाती हैं। निम्नलिखित में से सबसे छोटा जीव कौन सा है? रिपीट क्वेश्चन, ऑप्शन हमारा ये होगा माइकोप्लाज्मा। आगे देखते हैं, संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? तो रेफ्लेसिया। रेफ्लेसिया दोस्तों जो है ये संसार का सबसे बड़ा पुष्प है। दोस्तों आप सभी के लिए मैंने एक एक क्वेश्चन दोस्तों चुन कर लिया गया लिया है। एक एक क्वेश्चन आप सभी के हर एग्जाम में किसी न किसी एग्जाम में पूछा ही गया है। चाहे आप S S C M T S की का अगर पी वाई क्यू उठा कर देखेंगे उसमें आप सभी को क्वेश्चन मिलेगा। S S C G D का उठा लें दोस्तों, आप सभी कुल मिलाकर जिसमें बायो आता है एस एस सी में हर एक एग्जाम में यह क्वेश्चन रिपीट ही होते हैं, बार बार ये पूछे गए हैं, उन्हीं क्वेश्चनों को मैंने यहाँ पर पुटअप किया है ताकि आपसे यह वीडियो देखने के बाद बायो के लिए परेशान ना हो। इसलिए दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तथा अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। चलिए अब आगे देखते हैं। तम्बाकू की पत्तियों में होता है, क्या होता है? तो राइट आंसर निकोटिन होता है। आगे देखते हैं, हीमोग्लोबिन में होता है, हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? लोहा, तांबा, जस्ता, मैंगनीज। तो राइट आंसर है लोहा। आपसे तो यह भी पूछा जा सकता है हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो लोहा पाया जाता है। किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? तो लेमनी, लेमनेरिया दोस्तों जो है इससे, इस शैवाल से जो है दोस्तों वो आयोडीन प्राप्त होता है। लिमनेरिया जो शैवाल है इसमें पाया जाता है। आगे देखते हैं, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? हिमो, हिमोलिसिस कहते हैं, पैरालिसिस कहते हैं, डायलिसिस कहते हैं, क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी होगा, डायलिसिस कहते हैं। जो मानव शरीर में रक्त का शुद्धिकरण होता है उसे क्या कहते हैं दोस्तों? उसे डायलिसिस कहते हैं। आगे देखते हैं, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? किस पौधे में बीज तो होता है लेकिन उसमें फल नहीं होता, वह कौन सा पौधा है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है, साइकस वह पौधा है जिसमें बीज तो होता है लेकिन फल नहीं होता है। आगे देखते हैं, शरीर की सबसे अधिक प्रबल अस्थि कौन सी है? कहाँ पर दोस्तों शरीर की सबसे मजबूत अस्थि पाई जाती है? तो जबड़े में। कहाँ पर पाई जाती है? जबड़े में, जो आप सभी के मुख में है। एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी होगा, 120 बटे एक सौ अस्सी दोस्तों एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है। आगे देखते हैं, हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है किसके कारण होता है? तो राइट आंसर विषाणु के कारण होता है। आगे देखते हैं, फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पोमोलॉजी कहलाता है। क्या? पोमोलॉजी कहलाता है फलों का अध्ययन। आगे देखते हैं, अब निम्नलिखित में से किसे वर्गीकी का जनक कहा जाता है? वर्गीकी का जनक किसे कहते हैं? तो लीनियस को कहते हैं। किसे कहते हैं दोस्तों? लीनियस को कहते हैं। अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक कहते हैं, ये भी आप याद रखिएगा। अभी आप सभी ने ऊपर ही पढ़ा, जीवाणु की खोज किसने की थी? तो लेवेनहॉक ने किया था। आगे देखते हैं, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? कौन सी है? फीमर। कहाँ पर पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है, ये भी आप याद रखिएगा। सबसे छोटी स्टेपिज है जो कान में पाई जाती हैं। आगे देखते हैं, दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है? तो जो दालचीनी है ये पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है? छाल से, जड़ से, पत्तियों से, कहाँ से प्राप्त की जाती है? तो ये दोस्तों छाल से प्राप्त की जाती है। आगे देखते हैं अब, सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? तो इवानोवास्की ने सबसे सर्वप्रथम जो दोस्तों जो है विषाणु की खोज की थी। श्वसन मापन यंत्र क्या कहलाता है? किसके द्वारा द्वारा जो है श्वसन मापा जाता है? आइटोमीटर के द्वारा, रे, रेस्पिरोमीटर के द्वारा या पेटोमीटर के द्वारा? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी होगा, रेस्पिरोमीटर के द्वारा दोस्तों जो है श्वसन मापा जाता है। आगे देखते हैं, फूल गोभी के पौधों का कौन सा भाग खाया जाता है? फूल गोभी के पौधे का कौन सा भाग खाया जाता है? तो पुष्पकर्म जो है यह खाया जाता है। आगे देखते हैं अब, तना काट आमतौर पर किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है? किसके परिवर्धन के लिए? तो गन्ना के लिए। जो किसके लिए दोस्तों? तना काट आमतौर पर किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है? तो गन्ना के लिए प्रयोग किया जाता है। निम्न में बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग कौन सा है? बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए है, चेचक जो रोग है वो बैक्टीरिया के कारण फैलता है। आगे देखते हैं, नारियल का खाने योग्य भाग कौन सा है? तो भ्रूण पोष, भ्रूण पोष जो है वो खाने योग्य भाग है। आगे देखते हैं अब, कपास किस कुल से संबंधित है? कपास जो है वह किस कुल से संबंधित हो? मालवेसी कुल से संबंधित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आप सभी के एग्जाम में पूछा गया है, कपास किस कुल से संबंधित है? मालवेसी कुल से संबंधित है। आगे देखते हैं, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां हैं? मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां पाई जाती हैं? तो आठ अस्थियां पाई जाती हैं। अगर आपसे इसे पूछा जाए कि मनुष्य के हृदय में कितने कक्ष पाए जाते हैं, तो चार कक्ष पाए जाते हैं। निम्न में से कौन सा एंजाइम लाल में पाया जाता है? कौन सा एंजाइम जो है आप सभी के लार में पाया जाता है, कौन सा है? तो टाइलिन। टाइलिन में दोस्तों जो है वो आप सभी की लार में पाया जाता है। ये दोस्तों जब आप सभी भोजन करते हैं तो ये जो टाइलिन है दोस्तों एंजाइम, ये निकल जाता है और आप सभी के खाने को एक गुद्दे नुमा में परिवर्तित करता है ताकि आप सभी की ग्रास नली में आसानी से जा सकें। आलू किस कुल से संबंधित है? आलू किस कुल से संबंधित है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी है, सोलेंसी कुल से आलू संबंधित है। आगे देखते हैं, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? तो गुद्देदार पुष्पासन जो है यह खाया जाता है। आगे देखते हैं, फल पकाने वाला हार्मोन कौन सा है? एथिलीन, ऑक्सीन या फिर जिब्रेलिन, कौन सा है दोस्तों? तो एथिलीन जो है यह फल को पकाने में प्रयोग की जाती है। आगे देखते हैं, चावल का दाना क्या है? रिपीटेड क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्या है? एक बीज है। आगे देखते हैं, चाय के पौधों का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन हमारा बी होगा, थिया साइनेंसिस जो है ये चाय, ये चाय के पौधे का वैज्ञानिक नाम है।
शरीर का ताप तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये कई बार आपसे के एग्जाम में पूछा जा चुका है। शरीर का जो तापक्रम है कहाँ नियंत्रित होता है? स्पाइनल कार्ड में, सेरिबेरम में, हाइपोथैलेमस में या पिट्यूटरी में? कहाँ पर दोस्तों? तो हाइपोथैलेमस में शरीर का ताप नियंत्रित होता है। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट होगा। रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा दोस्तों सी होगा, लोहा। जो लोहा हो वो शरीर के रक्त में शरीर में जो रक्त होता है उसमें पाया जाता है। आलू किस कुल से संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में आप सभी के पूछा गया है। सेलेंसी कुल से आलू संबंधित है। शैवालों की कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा दोस्तों डी होगा, सेल का सेलुलोज की सेलुलोज से दोस्तों जो है शैवाल की भित्ति बनी होती है। दालें किसका एक अच्छा स्रोत है? दालों में सबसे अधिक क्या पाया जाता है? तो प्रोटीन पाया जाता है। आगे देखते हैं, मानव शरीर की सबसे मजबूत हड्डियां कहाँ उपस्थित होती हैं? तो राइट आंसर जबड़े में। दोस्तों मैं जल्द से जल्द आप सभी का क्वेश्चन कराने का कोशिश कर रहा हूं ताकि आप सभी का समय बर्बाद ना हो। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है दोस्तों, आप सभी जल्द ही देखेंगे तब भी समझ में आएगा। एक बार वीडियो देख लीजिएगा, एक बार पीडीएफ पढ़ लीजिएगा ताकि आप सभी का समय कम लॉस हो और ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी को नॉलेज हो सके। तो राइट आंसर इसका क्या है? जबड़े। जबड़े में दोस्तों जो है मानव शरीर का सबसे मजबूत हड्डी पाई जाती है। लिटमस प्राप्त होता है, लिटमस कहाँ प्राप्त होता है? तो लाइकेन से। किससे प्राप्त होता है? लाइकेन से लिटमस प्राप्त होता है। अम्ल जो है लाल लिटमस को नीले लिटमस में परिवर्तित कर देता है, ये भी आप याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? मलेरिया या क्षमा, चेचक कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा दोस्तों सी होगा, चेचक। आगे देखते हैं, मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? आपका हृदय जो है, हम सबका हृदय जो है एक बार में कितने समय के अंदर एक बार धड़कता है? तो जीरो पॉइंट एट सेकेंड के अंदर। आगे देखते हैं, टीबिया नामक हड्डी किस में पाई जाती है? टीबिया नामक हड्डी किस में पाई जाती है? तो टांग में पाई जाती है। कहाँ पर? टांग में पाई जाती है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? तो राइट आंसर चेचक। चेचक जो है दोस्तों विषाणु के कारण होता है। तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? दोस्तों मैं क्वेश्चन जो रिपीट किया है ताकि आप सभी का क्वेश्चन इसी वीडियो के अंदर रिपीट भी इसलिए हो रहा है ताकि आप सभी का रिवीजन भी होते जाए। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों उसको मैंने रिपीट कर दिया है। तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? तो इसका राइट हैंड चीड़ के पेड़ से तारपीन का तेल प्राप्त होता है। आगे देखते हैं, संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? तो रेफलेसिया जो है दोस्तों वो संसार का सबसे बड़ा पुष्प है।
पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाला हरा पदार्थ क्या कहलाता है? नाइट्रोजन, क्लोरोफिल, हीमोग्लोबिन। तो राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, क्लोरोफिल कहलाता है। आगे देखते हैं, पौधों पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? फ्लोएम के द्वारा, त्वचा के द्वारा, जाइलम के द्वारा, कोशिका के द्वारा। तो जाइलम के द्वारा दो, दोस्तों जो है पौधों में जल का परिवहन होता है। जाइलम के द्वारा ही दोस्तों जल एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचता है। जाइलम ही पौधों की जड़ों से जल को अवशोषित कर कर पत्तियों तक पहुंचाता है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भाग जीवाणु के कारण, सॉरी दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? पेचिश, हैजा, चेचक। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा क्या होगा? बी होगा, हैजा। अगर यहाँ पर विषाणु पूछा जाता तो चेचक होता, लेकिन यहाँ पर जीवाणु पूछा गया इसलिए हैजा। और ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है हैजा किस कारण होता है? जीवाणु के कारण, विषाणु के कारण, तो जीवाणु के कारण होता है, ये आप याद रखिएगा। किस पौधे का फल भूमि के नीचे पाया जाता है? किस पौधे का फल? गाजर, मूल, गाजर, आलू, मूंगफली, ये सभी। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी होगा। मूंगफली जो है इसका फल जो है दोस्तों भूमि के नीचे पाया जाता है। गाजर क्या है? एक जड़ है, आप सभी ने ऊपर देखा भी। सोते समय रक्त दाब में क्या परिवर्तन होता है? बढ़ता है, घटता है, पहले जैसा रहता है, पहले बढ़ता है फिर घटता है, क्या होता है इसमें? तो घटता है। जब आप सोते हैं तो आपका रक्त दाब जो है वो घटता है और वो भी धीरे धीरे चलता है दोस्तों, पहले की अपेक्षा घट जाता है। कपास किस कुल से संबंधित है? मालवेसी, कंपो कंपोजिटी, सेलेंसी, ग्रेमिनी किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है मालवेसी, मालवेसी कुल से संबंधित है। मटर पौधा क्या है? पुष्प है, शाक है, झाड़ी है, क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी होगा, शाक है। आगे देखते हैं, किस पौधों में, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं? रिपीटेड क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए मैंने रिपीट कर दिया ताकि आप सभी का रिवीजन अच्छे से हो सके। तो साइकस, साइकस से दोस्तों संबंधित है। आगे देखते हैं, गति प्रेरक किससे संबंधित है? गति प्रेरक किससे संबंधित है? तो राइट आंसर हृदय से। किससे? हृदय से संबंधित है। आगे देखते हैं, सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया? सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? तो राइट आंसर हार्वे, हार्वे ने किया था। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है वो बैक्टीरिया से होता है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है। क्या दोस्तों? ऑप्शन हमारा बी है, ता तापेदिक जो है दोस्तों रोग ये बैक्टीरिया के कारण होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? निम्नलिखित में से कौन सा रोग जो है जीवाणु के कारण होता है? तो हैजा। आगे देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन और इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। दलहन पौधे संबंधित हैं, दलहन पौधे किससे संबंधित हैं? इसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों आप सभी को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों मैंने जहाँ तक है कितने? कुल 25 मिनट में दोस्तों आपसी को 100 क्वेश्चन करा दिए गए हैं, कराए हैं। जो बायो के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन्हीं क्वेश्चनों को मैंने यहाँ पर पुटअप किया है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तथा वीडियो को अपने फ्रेंड के पास शेयर करें ताकि आपका अपना ये चैनल और आगे ग्रो कर सके। Thank for watching this video.